Hey guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Asus के एक लेटेस्ट अपकमिंगी स्मार्टफॉन के बारे में जो की 8 सीरीज होने वाली है So guys, ये स्मार्टफॉन सीरीज होगी Asus Zenfone 8 सीरीज इसमें आपको दो स्मार्टफॉन देखने को मिलेंगे Asus Zenfone 8 Mini और 8 Flip So guys, आज हम बात करने वाले हैं Asus Zenfone 8 Flip के बारे में उसकी फुल स्पैसिफिकेशन के बारे में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं तो guys, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पढ़ने हैं चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट एक वीडियो के लिए तो guys, सबसे पहले बात करें हम उसके में हाइलाइटी फीचर की तो वो होने वाला है उसके बैक कैमरा को लेकर तो guys, इसमें आपको जो बैक कैमरा सेटप देखने को मिलेगा वो ही फ्रन्ट कैमरा भी होने वाला है तो guys, इसमें आपको फ्लिप कैमरा सेटप देखने को मिल जाता है जो की एक बहुती बैटर फीचर होने वाला है तो guys, बात करें इसकी लाँच डेट की तो वो आपको 12th of May देखने को मिल जाएगी तो यहाँ पर आपको एक बहुती बैटर डिस्पले देखने को मिलेगी क्योंकि यहाँ पर आपको जो experience मिलने वाला है वो full view डिस्पले का होने वाला है इसी के साथ इसमें जो 6.67 इंचिस की एक super emulate डिस्पले देखने को मिल जाएगी जिसमें आपको 120Hz का higher refresh rate भी मिलने वाला है इसी के साथ इसमें कोई भी notch या फिर punchol का selfie camera नहीं मिलेगा यहाँ पर आपको full view डिस्पले देखने को मिल जाएगी इसी के साथ in display fingerprint sensor का भी support मिलने वाला है अगर साथ ही साथ बात करें हम इसकी performance को लेकर तो यहाँ पर आपको flagship level की smart performance देखने को मिल जाएगी क्योंकि यह smartphone एक flagship smartphone होने वाला है इसी smartphone में आपको Snapdragon 888 का processor देखने को मिल जाता है जो कि एक बहुती better processor है और Asus Zenfone की 8 series के जितने भी smartphone आपको देखने को मिल जाते हैं सबी में आपको Snapdragon 888 का processor देखने को मिलेगा अगर हम बात करें इसके RAM and storage variant को लेकर तो यहाँ पर 8GB और 256GB तक के RAM variant देखने को मिल जाएंगे और अगर हम बात करें इसके camera setup को लेकर तो guys इसमें जो आपको camera setup मिलेगा वो back camera और front camera सेम रहने वाले है क्योंकि यहाँ पर आपको flip design देखने को मिल जाता है इसी के साथ जो इसमें आपको triple camera setup देखने को मिलेगा primary sensor होने वाला है 64MP का साथी साथ telephoto lens और macro sensor भी यहाँ पर मिल जाएगा और guys इसमें आपको 8K तक की video recording का option देखने को मिल जाता है अगर आप एक YouTuber है या फिर आप video recording करते हैं तो आपके लिए यह smartphone better choice रहने वाली है क्योंकि इसके back camera को या front camera की तरह यूज़ करके अपनी video को record कर पाएंगे बात करें इसके battery capacity को लेकर तो इसमें आपको 5000 mili empire की battery capacity मिलने वाली है जो कि 30 watt के fast charger support के साथ आती है अगर बात करें इस smartphone के weight को लेकर तो यह आपको 220 gram तक देखने को मिल जाएगा तो गाइस इस smartphone की pricing की बात करें तो यह smartphone आपको 45,000 तक देखने को मिलेगा Indian market में और गाइस इसकी जो launch date है वो आपको 12th of May देखने को मिल जाती है global market के लिए और यह बहुत ही जल्द आपको Indian market पे भी मिल जाएगा तो गाइस अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करें, share करें और इसी तरह की किसी भी smartphone और technical update से जुड़ी वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करकर bell icon को press करें और अगर आपके कोई भी question या फिर curious हो तो उसको आप comment कर सकते हैं तो guys हम मिलेंगे आपसे next वीडियो में, thanks for watching